हेलो एवरीवन, वैसे स्टूडेंट जो खासकर अलीगढ़ मुस्लिम सिटी में बीएससी के लिए इस बार entrance exam देने वाले हैं, इस वीडियो में application form, entrance exam, entrance test के डेट के बारे में, साथ ही syllabus, exam pattern, eligibility criteria में और बीएससी में कौन कौन से कोर्सेज आते हैं amu के अंदर उसके बारे में। देखिए, अलग अलग यूनिवर्सिटीज़ का जो पैटर्न होता है या सिलेक्शन का जो प्रोसीजर होता है वो अलग होता है। जैसे अगर आप इसको जामिया से रिलेट करेंगे तो जामिया में होता है कि बीएससी फिजिक्स के लिए सेपरेट होता है, केमिस्ट्री के लिए सेपरेट होता है, मैथ्स के लिए सेपरेट होता है। बट इस चीज़ को अगर आप amu से कंपेयर करेंगे तो amu में सबका एक ही पेपर होता है, फिर जब आपके मार्क्स आते हैं उसी के बेस पे आपका एडमिशन मिलता है। तो ये चीज़ें आपको क्लियर होना चाहिए, क्योंकि इसमें बहुत सारे स्टूडेंट्स को ऐसा लग रहा है वो ढूंढना चाहते हैं बीएससी फिजिक्स, उनको मिलता नहीं है। तो नहीं मिलने का मतलब ये नहीं कि आपका वहाँ पे फिजिक्स अवेलेबल नहीं है, ऑब्वियसली फिजिक्स अवेलेबल है, बट वहाँ पे बीएससी के नाम से है। और जब आपके एंट्रेंस क्वालिफाई हो जाते हैं then आपको फिर आ, मौका मिलता है, ऑप्शन मिलता है कि हाँ भाई या तो फिजिक्स लीजिए, केमिस्ट्री लीजिए, या और भी जो भी पेपर है मैथ्स लीजिए। तो आपको सिंपली कुछ नहीं करना है, गूगल पे जाना है, सर्च करना है amu एग्जाम कंट्रोलर। उससे पहले मैं आपको क्लियर कर दूं, आपका बीएससी का फॉर्म आ चुका है, चाहे वो आप जिस भी कोर्स के लिए देना चाहते हो, फॉर्म आ चुका है। और फिल करने के लिए आपको इस लिंक के थ्रू फॉर्म फिल करना है। कैसे फॉर्म फिल करना है उस पर वीडियो मैंने बनाया है, वो आप देख लीजिएगा। बाकी इनके गाइड हैं, ये आपको यहाँ से गाइड डाउनलोड कर लेंगे। इस गाइड में आपके कोर्स से रिलेटेड वो सारा इन्फॉर्मेशन मेंशन है। इसके अलावा syllabus की बात करें तो आपको यहाँ से syllabus देखेंगे, जो कि सबसे पहले मैं आपको थोड़ा कोर्स के बारे में बता दूँ उसके बाद। तो सिंपली आपको क्या करना है, इस पर क्लिक करेंगे, मतलब किस पर, ये गाइड टू एडमिशन वाला आइकन पे। तो बेसिकली आपका ये रहा गाइड, आप खुद भी डाउनलोड कर लीजिएगा और ज़रूर पढ़िएगा इसको, आपके लिए बहुत इन्फॉर्मेशन ऑलरेडी यहाँ पे अवेलेबल है। लेकिन उससे पहले थोड़ा इनका कुछ जनरल गाइडलाइन है। देखिए, आप अगर फॉर्म अप्लाई करना चाहते हैं तो यहाँ पे रिजर्वेशन भी है, आप रिजर्वेशन वाला सेक्शन में एक बार देख करके उस हिसाब से फिल करेगा। बाकी इनके सारे कोर्सेज में एज लिमिट का सीन है, टेस्ट सेंटर कहाँ होंगे वो भी इन्होंने बता रखा है, जो कि बताया जाएगा आगे। इसके अलावा स्पेशल कैटेगरी फॉर्म कैसे फिल करना है उन्होंने यहाँ पे इंस्ट्रक्शन दिया है। बाकी आपको पता ही कि इनका entrance exam होगा और उसी के बेस पर आपको सिलेक्शन मिलेगा। यहाँ पे इनका जो बीएससी होम साइंस वाला जो सीन है, इसमें अगर आप एडमिशन लेना चाहते हैं तो आपको सीयूईटी का एग्जाम देना पड़ेगा और आपको amu का भी फॉर्म फिल करना पड़ेगा, जो भी आपके मार्क्स आएंगे उसी के हिसाब से। फैकल्टी ऑफ एग्रीकल्चर की बात करें, बाकी बीएससी ऑनर्स एग्रीकल्चर का इनका। नेक्स्ट अगर हम बात करें इसमें जो मेन है, जिसे मैं आपको डायरेक्ट दिखाता हूँ बीएससी ऑनर्स में, कि आपका एक बीएससी आपका ये हो गया, BSc honours biochemistry, botany, geology, ये तीन पेपर यहाँ हो गया। और नेक्स्ट अगर हम बात करें यानी बैचलर में, नेक्स्ट अगर हम बात करें तो आपका फैकल्टी ऑफ साइंस, यहाँ पे देख सकते हैं physics, chemistry, mathematics, geography. Next बात करें तो geology, statistics, industrial chemistry and computer application, ये सभी पेपर जो हैं आपके amu में बीएससी के अंदर आते हैं। फिर आपके जो मार्क्स आएंगे उसी हिसाब से। इसका डिटेल लेने के लिए हमें कुछ नहीं करना पड़ेगा, पेज नंबर जे वन में जाना पड़ेगा। हम यहाँ से सिंपली जे वन में चले जाते हैं। इससे पहले इन्होंने अभी इन्फॉर्मेशन दिया है, ये जैसे जो बोटनी जियोलॉजी की मैंने बात किया था, बायोकेमिस्ट्री, यहाँ पे हमको जी वन में मिलेगा। देखिए अभी हम जी वन में भी जाकर देख लेंगे। सबसे पहले मैं जी वन में जाता हूँ, आपको स्क्रॉल करते हुए नीचे आना है और नोटिस करना है पेज नंबर जी वन का। सो, ये रहा आपका, देख सकते हैं बीएससी ऑनर्स, आप में ये तीन paper biochemistry, botany and geology. Seats देख लीजिए, इतने सारे सीट्स है, एलिजिबिलिटी कॉमन ये फिफ्टी परसेंट है। और बाकी uh, इनमें वही कहा जा रहा है कि जिनको अगर बीएससी ऑनर्स में uh, जिन्होंने ट्वेल्थ में अगर वो रखे होंगे बॉटनी पेपर, बायोलॉजी पेपर अगर रखे होंगे, सुनिए बायोलॉजी जो रखें उनको ही बॉटनी और जियोलॉजी मिलेगा, बायोलॉजी जो ट्वेल्थ में रखेंगे उनको ही मिल पाएगा। इसके अलावा age limit maximum twenty four year, selection का प्रोसीजर एंट्रेंस टेस्ट, बाकी ये एग्जाम का pattern English, chemistry, physics, mathematics and bio section ये पेपर रहेंगे। इसमें से ये कि इसमें ऑप्शन है कि फर्स्ट सेकंड थर्ड और कंपलसरी, यानी फर्स्ट सेकंड थर्ड तीन चीज़ में से कंपलसरी है। बाकी मैथ्स और बायो में इसको एक आपसे चूज़ कर सकते हैं। टेस्ट सेंटर ये आपका देख सकते हैं। लेकिन अगर इसके एंट्रेंस टेस्ट के डेट को लेकर अभी हम लास्ट में बात करेंगे। अब इसके बाद हम लोग यहाँ पर जी वन में है, तो अगेन आपका ये रहा, आप देख सकते हैं बी एस ऑनर्स। इसमें जो पेपर है मैंने इससे पहले बार बात भी किया था, लेकिन इसमें देख लीजिए सीट्स को लेकर के मेल की कितनी सीट्स और फीमेल की मतलब वहाँ पे वहाँ पे कितनी सीट्स हैं। बाकी ये है कि दोनों में सेम प्रोसीजर है सिलेक्शन का, और उसमें पहले समझना होगा दोनों का मेरे ख्याल से एक ही एग्जाम होता है। बाकी आपका मेरिट के हिसाब से या तो जियोलॉजी मिलेगा, बॉटनी मिलेगा या फिर स्टैटिक्स और ये मिलेगा। इसमें इंपॉर्टेंट ये होता है ना कि जैसे जिनको जियोलॉजी बॉटनी चाहिए वो, तो उसमें आपका ट्वेल्थ में बायो होना चाहिए, लेकिन अगर जो बंदा साइंस बैकग्राउंड से है तो उनमें से कोई एक पेपर मिल जाएगा, मतलब इस तरीके से। बाकी मेरिट के बेस पे ही मिलता है, लेकिन ये भी ऐड करते हैं मेरिट के बेस मतलब ट्वेल्थ में जो आपका सॉरी जो आपने एंट्रेंस दिया, जो आपके रिजल्ट आए उस बेस पर ही मिलेगा। इसके अलावा ये भी यहाँ पर ऐड कर दें, मैक्सिमम एज लिमिट 24 ईयर्स ज़्यादा नहीं होनी चाहिए। सिलेक्शन का प्रोसीजर वही है। और पैटर्न की बात करें तो दोनों के लिए कॉमन ही है, बस ये कि जो जियोलॉजी बॉटनी में अगर जिनको लेना है या तो उसको सिंपली बायो चूज़ करना पड़ेगा, मैथ्स और बायोलॉजी में से कोई एक चूज़ कर लेंगे, ऑप्शन दिया जाता है। बाकी इनके लिए भी सेम रखा गया, जिससे वही देखा जाए फर्स्ट सेकंड थर्ड यानी इंग्लिश केमिस्ट्री और फिजिक्स मैंडेटरी है, कंपलसरी है। एंड बाकी जो है मैथ्स और बायो में आपके लिए ऑप्शनल है, चाहे वो आप साइंस बैकग्राउंड से हो, मतलब पीसीबी से हो या पीसीएम से हो, आपको ऑप्शन मिल रहा है। बाकी टेस्ट सेंटर की बात करें बीएससी में तो यूपी श्रीनगर हो गया, कोलकाता हो गया, पटना हो गया, केरला एंड मेघालय, इन सभी पे इनके टेस्ट सेंटर होंगे। अब ये तो चीज़ें समझ में आ रहा होगा कि मतलब एक ही पेपर देना है और उसमें जो आपके मार्क्स हैं उसके हिसाब से। अब हम उसके बाद जो है इससे पहले के सिलेबस की बात करें, उससे पहले हम आपको एंट्रेंस टेस्ट का फॉर्म फिल करने का डेट और entrance exam का डेट, ये दोनों पे हम बात कर लेते हैं। आपको बिल्कुल सबसे लास्ट में चले आना है। देखिए हम सबसे लास्ट में चले आए यहाँ पे, और यहाँ पे अभी हम तो थोड़ा आपको दिखाएंगे बीएससी ऑनर्स का ये पेज नंबर यहाँ से लास्ट में स्कूल का दिखाया गया है। आप यहाँ पे देख सकते हैं ये बीएससी ऑनर्स में जो है आपके फिजिक्स केमिस्ट्री मैथमेटिक्स इन सब का एक ही एग्जाम्स होगा। और कब होगा, थर्ड जुलाई को होगा। और टाइमिंग जो क्या रहेगा, सुबह दस एम टेन एम पे आपका इसका एग्जाम्स लिया जाएगा। किसमें, फैकल्टी ऑफ साइंस में। और फैकल्टी ऑफ साइंस में इन सारे कोर्स का। लेकिन इससे पहले मैंने जियोलॉजी और बोटनी के बारे में भी बात किया था, तो ज़रा हम उसको भी दिखा दें यहाँ पे। देखिए मैंने कहा था ना कि इन सब का पेपर एक ही होता है, तो यहाँ पे बायोकेमिस्ट्री बॉटनी एंड जियोलॉजी का भी थर्ड सेम साथ में ही होगा और सेम टाइम में ही होगा, ये देख लीजिए। तो इन सब का एक ही फॉर्म फिल होता है, मतलब फैकल्टी ऑफ लाइफ साइंस में इन तीन कोर्स का और बाकी जो अभी मैंने कोर्स दिखाया अभी इनका सबका एक ही होता है। तो ये चीज़ तो समझ में आ गई कि एग्जाम कब है। अब हम अगर फॉर्म फिल करने की डेट की बात करें तो आपको इसी में ही लास्ट में आपको पता चलेगा, जैसे मैं आपको अभी दिखाना चाहूँगा यहाँ पे।
ये रहा फैकल्टी ऑफ साइंस में आपके फॉर्म फिल करने के चार्जेस के साथ साथ कब तक फिल कर सकते हैं। देखिए ये फॉर्म फिल होना 24 अप्रैल से हुआ है और मैक्सिमम 17 मई तक आप फिल कर सकते हैं। बाकी जो भी डिटेल डालिए करेक्ट डालिए, गलती कम करिए, गलती ज़्यादा करेंगे जो उतना ही ज़्यादा आपका टेंशन होगा, तैयारी भी अच्छे से नहीं होगा, तो इसलिए उस पर ध्यान रखा करिए। बाकी जो है वो अभी एडिटिंग को लेकर उन्होंने वैसे कुछ बताया नहीं कि कब तक एडिट होंगे। इस कोर्स की बात किया, मतलब इसके अलावा तीन जो और कोर्स थे जैसे जो पहले मैंने आपको बताया भी था आपके बायोकेमिस्ट्री के लिए, बोटनी एंड जियोलॉजी के लिए सेम सीन रखा है, कोई अलग नहीं है, मतलब दोनों का एक ही एग्जाम है। हाँ ये कि वो वो जो है फैकल्टी ऑफ साइंस के डिपार्टमेंट में आता है और ये फैकल्टी ऑफ लाइफ साइंस के डिपार्टमेंट में आता है, इसलिए यहाँ पे नोटिफाई किया गया है। यहाँ पे लगभग सारा इन्फॉर्मेशन मैं ऑलमोस्ट दे चुका हूँ, टेस्ट सेंटर को लेकर भी, एग्जाम पैटर्न को। बाकी ये मैं आपको क्लियर कर दूँ, हॉस्टल एटी या नाइन्टी परसेंट स्टूडेंट्स को ये लगभग सबको मिलता है, बस जो amu के आसपास में है या amu के करीब हैं उनको नहीं मिल पाता, क्योंकि डिस्टेंस चेक करते हैं, मैटर किया जाता है, तो ये चीज़ है। बाकी जो है अब हम बात करते हैं syllabus के लिए। देखिए syllabus के लिए कुछ नहीं है, आपको क्या करना है सिंपली मैं आपको प्रोसीजर दिखाता हूँ, आप नेक्स्ट टाइम खुद भी कर सकें। आप गूगल पे जाएंगे, सर्च कर लेंगे, क्या सर्च करेंगे, एक सेकेंड, ये रहा। अभी तो हम amu के वेबसाइट पे ही, यहाँ पे आपको जब सर्च करेंगे ना amu का एग्जाम कंडक्ट तो आपको थ्री लाइन दिखेगा। यहाँ पे आपको एडमिशन्स वाले सेक्शन पे क्लिक करना है, इस पर क्लिक करते ही यहाँ आपको जनरल एडमिशन दिखेगा, आपको जनरल एडमिशन पे क्लिक करना है। इसके बाद आपको ऑफिशियल साइट पे आ जाएंगे और स्क्रॉल करते हुए लेकर नीचे आना है। यहाँ पे आने के बाद आपको syllabus ऑफ एडमिशन टेस्ट दिखेगा, आपको इस पर सिंपली क्लिक करना है। इस पर जैसे जब क्लिक करेंगे देखिए इस तरीके का आइकन ओपन होगा। इस तरीके से बाकी कोर्स का भी आप syllabus चेक कर सकते हैं, डाउनलोड कर सकते हैं। तो यहाँ पे आने के बाद आपको क्या करना है, फैकल्टी ऑफ लाइफ साइंस से जाकर syllabus देख लीजिए या साइंस से देख लीजिए। अभी हम लाइफ साइंस से देख लेते हैं क्योंकि syllabus दोनों के लिए एक ही है, क्योंकि एक ही एग्जाम होता है। तो यहाँ पे बीएससी ऑनर्स लिखा हुआ, हम इस पर सिंपली क्लिक करते हैं और इसको क्लिक करके डाउनलोड कर लेते हैं। इसको डाउनलोड करेंगे। बाकी अगर आपको ये syllabus का पीडीएफ चाहिए तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में टेलीग्राम का लिंक है। बाकी कोई भी क्वेरी होता है वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इंस्टाग्राम का लिंक है, मुझे मैसेज कर सकते हैं। आपका इंग्लिश के सोर्सेज में ये सारे syllabus रहेंगे। फिजिक्स में डायरेक्ट टॉपिक वाइज मेंशन कर दिया है। इसके अलावा इन्होंने डिटेल में बताया, मैथमेटिक्स में ये सर रहेंगे और केमिस्ट्री में ये रहेंगे। इसके अलावा इनका जो syllabus है इलेवन ट्वेल्व बेस्ड है, पंद्रह पेजेस में इनका syllabus है। आप चाहें तो इस पीडीएफ को निकलवा कर पढ़ सकते हैं। बाकी आपको इसी हिसाब से तैयारी करना पड़ेगा। क्वेश्चन पेपर का अगर रहेगा तो आपको प्रोवाइड करा प्रोवाइड करा दीजिएगा, अगर रहेगा तो आप वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में टेलीग्राम का लिंक है, वहाँ से आप एक्सेस कर सकते हैं। अगर रहेगा तो वहाँ प्रोवाइड करा दी, नहीं तो फिर आपको नहीं मिल पाएगा, क्योंकि वो मुझे देखना पड़ेगा अगर है या नहीं। बाकी आने वाले जो भी अपडेट है उसको लेकर अपडेटेड रहने के लिए amu से रिलेटेड जो भी अपडेट आता है उसको लेकर आप चैनल को सब्सक्राइब कर लिए। Thank you.